Welcome everyone to our YouTube channel. आज के वीडियो में laplace transform ये यूनिट को हम आगे बढ़ाएंगे, इसका एक प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे और ये आज laplace transform का लेक्चर नंबर 41 है। तो देखिए जो आज हमें प्रॉब्लम कवर करना है वो आपके सामने है। क्वेश्चन में लिखा है find the Laplace transform of, देखो यहां ब्रैकेट में क्या लिखा है, t minus one whole square into e to the power three t. तो चलो हम ये प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे और ये प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए आपको लैप्लास की property number one and property number two की जानकारी होना चाहिए। ये प्रॉब्लम हम आपको एक नहीं, हम आपको दो तरीके से सॉल्व करा के बताएंगे, दोनों से आंसर एक ही आएगा। उसके वजह से वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, लेकिन वीडियो पूरा देखिएगा ताकि आपका पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। आपको दोनों तरीके मिलने चाहिए, क्योंकि एग्जाम में कोई भी अगर तरीके से सॉल्व करने के लिए आया तो आपको सॉल्व करते आना ही चाहिए। ठीक है, हम क्या करेंगे, इसको प्रॉपर्टी नंबर वन से भी सॉल्व करा के बताएंगे, प्रॉपर्टी नंबर टू से भी सॉल्व करा के बताएंगे। दोनों तरीके पता होना चाहिए, क्योंकि इसमें जो t से जो मल्टीप्लिकेशन है वो प्रॉपर्टी नंबर टू में आता है और एक्सपोनेंशियल से जो मल्टीप्लिकेशन है वो प्रॉपर्टी नंबर वन में आता है। तो देखो दोनों तरीके, दोनों मेथड पता होना चाहिए। इसके पहले भी हमने जो प्रॉब्लम सॉल्व किए थे वो भी हमने बाय टू मेथड से सॉल्व करा के दिए थे, तो वो भी वीडियो आप देख लीजिएगा। तो चलो हम यहां पे लिख लेंगे फर्स्ट मेथड। देखो फर्स्ट मेथड, फर्स्ट मेथड में हम क्या करेंगे, चलो इसको पहले फर्स्ट प्रॉपर्टी से सॉल्व करा के बताएंगे। फर्स्ट प्रॉपर्टी क्या है, मल्टीप्लिकेशन बाय एक्सपोनेंशियल। तो अगर आपको यहां इसको फर्स्ट प्रॉपर्टी से सॉल्व करना है तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले t minus t minus one whole square जो है उसका हम पहले अलग से लैप्लास ले लेंगे। तो हम यहां पे लिख लेंगे that is t minus one whole square. So t minus one whole square क्या होता है, ये होता है t square minus two t plus of one. ठीक है, देखो t minus one whole square का एक्सपेंशन ये हुआ। अब क्या करो, दो, दोनों साइड में लैप्लास ले लो। सो हम यहां पे लिख लेंगे टेक लैप्लास। ठीक है, लैप्लास लेंगे तो लेफ्ट हैंड साइड में हम लिख लेंगे Laplace of t minus one whole square. ठीक है, ये हमने लिखे। राइट साइड में भी यहां पे लैप्लास ऑफ, यहां पे सभी टर्म का अलग अलग लिख लो, लैप्लास चलेगा। Laplace of t square minus two Laplace of t plus Laplace of one. ये देखिए हमने क्या किए, राइट साइड में सभी टर्म्स का इंडिविजुअल एक एक हमने लिया है लैप्लास। ये फर्स्ट टर्म का लैप्लास, ये सेकंड टर्म का लैप्लास, थर्ड टर्म का लैप्लास, और यहाँ पे जो टू है माइनस टू वो हमने बाहर रखे। अब यहाँ पे फार्मूला अप्लाई करो डायरेक्टली लैप्लास में। फार्मूला अगर आपको नहीं पता, देखो यहाँ पे formula t to the power n का फार्मूला बता देते हैं। Laplace of t to the power n ये होता है n factorial divided by s to the power n plus one. ये फार्मूला अब हम यहां पे यूज करने वाले हैं, ठीक है, Laplace of t to the power n का। और एक फार्मूला है Laplace of one, Laplace of one होता है वन बाय एस, ये भी फार्मूला हम यहाँ पे यूज करने वाले हैं। अगर आपके पास कोई भी फार्मूला नहीं लिखा होता है तुरंत अपने नोटबुक में लिख लिया करो, ठीक है। तो देखो सबसे पहले यहाँ पे, अ, Laplace of t to the power n, तो यहाँ पे देखो ये टी स्क्वायर है, माने t to the power n के फॉर्म में है, एन की वैल्यू यहाँ पे टू है, ठीक है। अगर यहाँ एन की वैल्यू टू है तो यहाँ भी टू रहेगा, यहाँ भी टू रहेगा, यानी two factorial by s to the power two plus one ऐसा हो जाएगा। तो चलो हम यहाँ पे लिखते हैं, तो यहाँ पे इसका लैप्लास हो जाएगा two factorial divided by s to the power two plus one, यानी s to the power three, यानी एक्स क्यूब, ऐसा हो गया। और यहाँ पे माइनस टू, अब यहाँ पे देखो Laplace of t, t to the power n, n की वैल्यू यहाँ पे वन रहेंगी, तो यहाँ पे one factorial by s to the power one plus one, यानी ऐसा one factorial divided by s square ऐसा। और यहाँ पे देखो लैप्लास ऑफ वन, देखो Laplace of one, one by s होता है, तो यहाँ पे हम सीधा सीधा वन बाय एस लिख लेंगे। तो जो फार्मूला हमने बताया उसके अकॉर्डिंग ये हमने लैप्लास ले लिया है। इसको थोड़ा सा सॉल्व करो तो ये टू फैक्टोरियल यानी टू होता है, तो हम यहाँ लिख लेंगे टू बाय एस क्यूब, ठीक है, टू बाय एस क्यूब। और अब यहाँ वन फैक्टोरियल यानी वन होता है, तो हम यहाँ लिख लेंगे minus two by s square, okay. और यहाँ पे one by s as it is. तो फिलहाल हमने क्या किए, फिलहाल हमने यहाँ Laplace of t minus one whole square का हमने लैप्लास ले लिए। देखो ये लैप्लास का t minus one whole square Laplace का ये रिजल्ट आया है। लेकिन अब हमें ये टर्म चाहिए, देखो अगर आप प्रॉपरली चेक करो हमें ये टर्म चाहिए, तो ये अभी तक यहाँ आया है क्या? नहीं, यहाँ पे एक्सपोनेंशियल है, है ना, तो हमें यहाँ पे एक्सपोनेंशियल ले आना पड़ेगा। तो ऐसे में क्या करो, यहाँ एक्सपोनेंशियल से मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई कर लो। लेफ्ट हैंड साइड में एक्सपोनेंशियल यानी e to the power three t से यहाँ मल्टीप्लाई कर लो। अगर आप यहाँ e to the power three से, अ, थ्री टी से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो ये टर्म आपको यहाँ पे मिल जाएँगी, ठीक है। लेकिन यहाँ लेफ्ट हैंड साइड में एक्सपोनेंशियल से मल्टीप्लाई करना मतलब क्या, तो रूल के अकॉर्डिंग अगर आप लेफ्ट हैंड साइड में एक्सपोनेंशियल से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो आपको राइट साइड में कुछ चेंजेस करना होता है। इसका मतलब हम इनडायरेक्टली यहाँ लैप्लास की फर्स्ट प्रॉपर्टी अप्लाई कर रहे हैं। लैप्लास की फर्स्ट प्रॉपर्टी है मल्टीप्लिकेशन बाय एक्सपोनेंशियल, और उसका कहना यह है कि अगर आप लेफ्ट हैंड साइड में exponential e to the power at से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो राइट साइड में s को रिप्लेस करना है बाय s माइनस ए, ठीक है। देखो यहाँ आपको प्रॉपर्टी का स्टेटमेंट बता देते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए। देखो Laplace of f of t क्या होता है, Laplace of f of t होता है एफ बार ऑफ एस, ये लैप्लास का डेफिनेशन है, ठीक है। और अगर लेफ्ट हैंड साइड में Laplace of e to the power a t into f of t अगर ऐसा हो जाए, मतलब लेफ्ट हैंड साइड में अगर हमने एक्सपोनेंशियल से मल्टीप्लाई किए तो राइट साइड में अब एस के जगह एस माइनस ए हो जाएगा। तो ये देखिए ये है लैप्लास के फर्स्ट प्रॉपर्टी का स्टेटमेंट। लेफ्ट हैंड साइड में e to the power a t से मल्टीप्लाई किए तो राइट साइड में एस के जगह एस माइनस ए हो गया। ये हमें प्रॉपर्टी यहाँ पे अप्लाई करना है।
तो चलो अप्लाई कर लेंगे, बस यहाँ स्टेटमेंट में लिख लो। तो ये देखिए, ये हमने स्टेटमेंट में लिखा है multiply L H S by e to the power three t, क्योंकि e to the power three t चाहिए ना यहाँ पे, इसलिए। And replace s by s minus three, वो इसलिए क्योंकि देखो ये ए की वैल्यू यहाँ थ्री है, क्योंकि e to the power a t के फॉर्म में है ना, देखो e to the power three t, a का वैल्यू थ्री है, इसलिए s के जगह s minus three on R H S. तो देखो लेफ्ट हैंड साइड में हम मल्टीप्लाई करें तो लैप्लास ऑफ ये bracket t minus one whole square as it is है। अब e to the power three t आ गया। देखो लेफ्ट हैंड साइड में हमने एक्सपोनेंशियल से मल्टीप्लाई कर लिए यहाँ पे, और अब देखो राइट हैंड साइड में क्या होता है, थोड़ा सा इसको नीचे ले लेते हैं। तो राइट हैंड साइड में हमें क्या चेंज करना है, तो s के जगह s minus three करना है। तो देखो राइट साइड में यहाँ पे s है, यहाँ पे भी s है, यहाँ पे भी s है, तो सब s के जगह s minus three करो, तो ये हो गया two by s minus three cube, ठीक है, क्योंकि यहाँ s cube है ना, तो यहाँ पे ब्रैकेट क्यूब हो गया, माइनस टू बाय यहाँ पे s square है तो s minus two whole square ऐसा हो जाएगा, sorry s minus three whole square, s minus three square plus one by s है तो one by s minus three. ये देखिए यहाँ पे राइट साइड में हर जगह s था, तो हमने अब राइट साइड में s के जगह s minus three कर लिए, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी। और ये हमने, अगर आप यहाँ प्रॉपरली चेक करो तो देखो लेफ्ट हैंड साइड में वो टर्म आ चुका है जो फाइंड आउट करने के लिए कहा था। देखो यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में ये टर्म आ चुका है, जो फाइंड आउट करने के लिए कहा था वो यहाँ पे आया। अब बस आपको लेफ्ट हैंड साइड में आ, कुछ भी सॉल्व नहीं करना है, जो भी सॉल्व करना है राइट साइड में ही सॉल्व करना है, उसको थोड़ा सा सॉल्व करो, आसानी से वो थोड़ा सा सॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो सकता है, आ, चलो यहाँ पे एक काम करेंगे, हम यहाँ पे एलसीएम ले लेंगे s minus three cube, ठीक है, s minus three cube यहाँ पे एज ए एलसीएम लेंगे और फिर हम इसको सॉल्व करेंगे। तो देखो सॉल्व करेंगे तो थोड़ा सा ये कहाँ तक सॉल्व हो रहा है हमें इसको चेक करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख लेंगे टू डिवाइडेड बाय, एक मिनट, टू नहीं, यहाँ पे एलसीएम ले लो सीधा सीधा, s minus three cube, s minus three cube LCM लेंगे तो ये आसानी से सॉल्व हो जाएगा। तो जो आपने एज ए एलसीएम लिए है उसको s minus three cube से आपको क्या करना है, ये फ्रैक्शन को भी मल्टीप्लाई करना है, ये फ्रैक्शन को भी मल्टीप्लाई करना है और ये फ्रैक्शन को भी मल्टीप्लाई करना है। तो जब आप पहले फ्रैक्शन को s minus three whole cube से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो s minus three whole cube ये ये डिनोमिनेटर का इसके साथ कैंसिल हो जाएगा और न्यूमरेटर में बचेगा ओनली टू, ठीक है। फिर ये माइनस टू, अब ये सेकंड फ्रैक्शन को जब आप s minus three whole cube से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो होल स्क्वायर वाला जो टर्म है वो यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा और एक s minus three बचेगा, ये देखिए, ठीक है। और अब जब ये फ्रैक्शन को जब आप s minus three whole cube से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो एक s minus three cancel हो जाएगा और स्क्वायर बचेगा, ठीक है। तो न्यूमरेटर में हो जाएगा टू माइनस, ये टू से मल्टीप्लाई कर लो ब्रैकेट के अंदर तो ये हो जाएगा two s plus of six, ये यहाँ पे होल स्क्वायर कर लो इसका, plus s square minus of six s plus of nine, ठीक है। और डिनोमिनेटर फिलहाल एज it is रखो, डिनोमिनेटर में जो होल क्यूब है वो फिलहाल एज इट इज रखो, आगे आगे अगर हमें जरूरत पड़ेगी तो फिर s minus three whole cube हमने एज इट इज रखे, अगर आगे जरूरत पड़ेगी तब हम इसको एक्सपांड करेंगे। तो देखो न्यूमरेटर में अब क्या हो रहा है, ये एस स्क्वायर वाला टर्म पहले लिख लो, ठीक है, उसके बाद एस वाला टर्म लिखना है तो minus six s minus two s, तो ये हो जाएगा माइनस ऑफ एट एस, और ये सिक्स, ये टू और सिक्स, ये एट, ठीक है, एट और ये नाइन, मतलब ये हो जाएगा प्लस सेवनटीन, और डिनोमिनेटर में s minus three whole cube. देखो यहां तक अभी हमने फिलहाल सॉल्व किया है और इसको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये फैक्टोराइज नहीं होगा, ये आपको यहीं पे स्टॉप करना पड़ेगा। तो फाइनली ये हमने क्या निकाल लिया, ये हमने Laplace of t minus one whole square into e to the power three t का रिजल्ट निकाल लिए है, यानी क्वेश्चन में जो फाइंड आउट करने के लिए कहा था वो ये हमने फाइंड आउट कर लिया है, ठीक है। लैप्लास इसी का करने के लिए कहा था ना, ये हमने लैप्लास कर लिया। ये हमने जो सॉल्व किया है ये बाय फर्स्ट मेथड सॉल्व किया है। इसको थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं ताकि पूरा सॉल्यूशन आपको दिखाई दे कि हम अभी तक हमने क्या क्या किए हैं। तो ये देखिए, ये फर्स्ट मेथड, ये देखिए ये फर्स्ट मेथड हमने यहां से स्टार्ट किए और हमने इस तरह से सॉल्व किए। ये हमने बाय प्रॉपर्टी नंबर वन सॉल्व किए हैं। हमने आपको कहा था स्टार्टिंग में कि हम इसको प्रॉपर्टी नंबर वन से भी सॉल्व करेंगे, टू से भी सॉल्व करेंगे, देखेंगे उसके थ्रू भी यही आंसर आता है कि नहीं। हंड्रेड परसेंट यही आंसर आता है। चलो देखेंगे, दैट इज सेकंड मेथड। तो सेकंड मेथड के लिए हम एक नया पेज ले लेंगे, ठीक है, और नए पेज पे हम सॉल्व करेंगे। तो इसको अगर सेकंड प्रॉपर्टी से सॉल्व करना है तो सेकंड प्रॉपर्टी क्या है, सेकंड प्रॉपर्टी है मल्टीप्लीकेशन बाय टी, टी से मल्टीप्लाई करना, ये सेकंड प्रॉपर्टी है। लेकिन अगर आपको टी से मल्टीप्लाई करना है तो यहां पे एक्सपोनेंशियल का लैप्लास करना पड़ेगा। एक्सपोनेंशियल का लैप्लास पहले करो, फिर टी से मल्टीप्लाई करो। इसके पहले प्रीवियस स्टेज में हमने क्या किए थे, उल्टा किए थे। हमने पहले टी का यहाँ पे लैप्लास लिए थे, फिर हमने एक्सपोनेंशियल से मल्टीप्लाई किए थे। यहाँ उल्टा करना है, यहाँ एक्सपोनेंशियल का लैप्लास करके टी से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो चलो यहाँ पे हम वो आ, कर लेंगे। तो बिल्कुल स्टेप वाइज चलेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले जो है देखो t minus one whole square into e to the power three t यहाँ अलग ले लो, ठीक है। अब यहाँ पे देखो t minus one whole square पहले कर लो, तो ये हो गया t square minus of two t plus of one और e to the power three t बाहर रखो, ठीक है। अब क्या करो, यहाँ पे e to the power three t से मल्टीप्लाई कर लो अंदर, तो ये हो जाएगा t square into e to the power three t minus two t into e to the power three t plus e to the power three t, और left hand side as it is रखो t minus one whole square into e to the power three t. ये देखो, ठीक है, इसको हमने एक्सपांड किए, एक्सपांड करने के बाद ऐसा हुआ, एक्सपोनेंशियल से मल्टीप्लाई किए तो ऐसा हुआ, ठीक है। अब क्या करो, दोनों साइड में लैप्लास ले लो, टेकिंग लैप्लास।
Taking Laplace to both side, दोनों साइड में लैप्लास ले लो। तो देखो दोनों साइड में लैप्लास लेंगे तो क्या होगा, लेफ्ट हैंड साइड में लेंगे लैप्लास तो ये हो जाएगा Laplace of t minus one whole square into e to the power three t. मतलब लेफ्ट हैंड साइड में वो टर्म आ चुका है जो टर्म यहाँ पे जो हमें फाइंड आउट करने के लिए कहा था। देखो ये जो फाइंड आउट करने के लिए कहा था वो यहाँ पे आ चुका है। राइट साइड में अगर हम यहाँ पे लैप्लास ले लेंगे तो राइट साइड में सभी टर्म का लैप्लास अलग अलग लो। फर्स्ट टर्म का लैप्लास लेंगे तो Laplace of t square into e to the power three t, ठीक है, यहाँ पे minus two Laplace of t into e to the power three t, ठीक है, और यहाँ पे plus Laplace of e to the power three t, ठीक है। राइट साइड में थ्री टर्म्स थी तो थ्री टर्म्स का हमने लैप्लास अलग अलग ले लिया है। अब एक काम करो, अब फिलहाल इसको इक्वेशन नंबर वन दे दो, इसको इक्वेशन नंबर वन दे दो फिलहाल के लिए। वो इसीलिए क्योंकि अब हमें यहाँ पे इसका वैल्यू पुट करना है, इसका भी वैल्यू पुट करना है, इसका भी वैल्यू पुट करना है। हम ये तीनों का वैल्यू अलग अलग पहले सॉल्व कर लेंगे, उसके बाद उनका रिजल्ट जो है वो हम यहाँ पे पुट करेंगे और फिर इसको सॉल्व करेंगे, तब वो फाइनल आंसर होगा, ठीक है। तो इसको हमने इक्वेशन नंबर वन दे दिया। तो आखिरी वाला जो टर्म है वो पहले फाइंड आउट करो, उसके बाद ये टर्म का वैल्यू फाइंड आउट करो, उसके बाद ये टर्म का आंसर निकालो। तो चलो Laplace of e to the power three t पहले निकाल लेते हैं, ठीक है। तो हम यहां पे लिख लेंगे Laplace of e to the power three t क्या होता है, Laplace of e to the power three t हो जाएगा one minus s minus three, ऐसा one by sorry one by s minus three. वो क्यों, फार्मूला हमने यूज किए, क्या फार्मूला है, देखो फार्मूला ऐसा है, Laplace of e to the power a t ये होता है one by s minus a, ये स्टैंडर्ड फार्मूला है, ठीक है, हमने इसका यहाँ पे यूज किया है। Laplace of e to the power a t one by s minus a होता है, तो देखो e to the power three t, a का वैल्यू थ्री है तो one by s minus three. इसका मतलब इसके जगह इक्वेशन नंबर वन में ये टर्म के जगह हमें क्या पुट करना है, one by s minus three put करना है, वो वहां चले जाएगा। ओके, चलो अब इसका रिजल्ट निकालते हैं। तो अगर इसका रिजल्ट निकालना है तो यहाँ पे क्या करो, टी से मल्टीप्लाई करो, ठीक है, इसको टी से मल्टीप्लाई करो। तो यहाँ पे हम लिख लेंगे multiply multiply by t on L H S, multiply by t on L H S and take minus d by d S on R H S. ये हमने क्या लिखा है ये जरा समझ लो। हमने क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है लेफ्ट साइड में टी से। अगर आप यहाँ लेफ्ट साइड में टी से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो हमें ये टर्म मिल जाएगा। लेकिन लेफ्ट साइड में जब हम टी से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो इसका मतलब इनडायरेक्टली हम प्रॉपर्टी नंबर टू अप्लाई कर रहे हैं। प्रॉपर्टी नंबर टू है मल्टीप्लीकेशन बाय टी।
ये प्रॉपर्टी का कहना यह है कि अगर लेफ्ट साइड में टी से मल्टीप्लाई करना है तो राइट साइड को डिफरेंशिएट करो विथ रिस्पेक्ट टू एस, यानी राइट साइड में minus d by D S करना होता है। तो हम वही तो कर रहे हैं। ये देखो, and take minus d by D S on R H S, ठीक है, समझ गए। तो देखो यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में टी से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो टी से मल्टीप्लाई करने के बाद ये हो जाएगा Laplace of t into e to the power three t, left hand side में हो गया। इसका मतलब ये टर्म हमें यहाँ पे मिल गया। और राइट साइड में minus d by D S करना है, minus d by D S of right hand side one by s minus three. देखो इसका हमें डिफ्रेंशिएट करना है, हमें इसको इसको हमें डिफ्रेंशिएट करना है। तो देखते हैं इसका रिजल्ट यहाँ पे क्या आता है। इसको ऊपर उठा लेते हैं ताकि और सॉल्यूशन जो है यहाँ पे आ जाए। तो हम यहाँ पे इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए क्या होगा, माइनस, अब यहाँ पे इसको डिफ्रेंशिएट करना है तो इसका रिजल्ट होगा minus one by s minus three whole square, ठीक है। ये हमने यहाँ पे रिजल्ट निकाले डिफरेंशिएशन का। किस तरह से हमने क्या फार्मूला लगाया, देखो फार्मूला ये है, d by d x of one by x क्या होता है, वन बाय एक्स का differentiation minus one by x square होता है। ये फार्मूला हमने यहाँ पे यूज किया है। बीच बीच में छोटे छोटे फार्मूले आपको लिख लिया करो अगर आपको जरूरत है तो, बिल्कुल इसकी जरूरत पड़ने वाली है। देखो वन बाय एक्स का differentiation minus one by x square होता है, तो ये देखिए ये वन बाय एक्स के फॉर्म में था। देखो one by one by bracket यानी वन बाय एक्स, तो ये minus one by bracket square यानी minus one by x square, वो फार्मूले का यूज हमने यहाँ कर लिए, ठीक है। और ये ब्रैकेट के अंदर डिफरेंशिएट करो तो इंटू वन होता है, तो आप यहाँ इंटू वन ऐसा लिख लो या फिर वन माइनस जीरो ऐसा लिख लो, क्योंकि ब्रैकेट के अंदर एस माइनस थ्री है, एस माइनस थ्री का डिफरेंशिएशन हो जाएगा one minus zero, with respect to s differentiate कर रहे हैं ना, इसलिए। अब इसको थोड़ा सा प्रॉपर कर लो तो ये माइनस माइनस प्लस, तो ये हो जाएगा one by s minus three whole square. तो ये हमने यहाँ तक आ गए, तो ये हमें क्या मिला, ये हमें Laplace of t e to the power three t मिल गया। यानी इक्वेशन नंबर वन में पुट करने के लिए देखो हमें क्या क्या मिल गया। इक्वेशन नंबर वन में पुट करने के लिए हम इसको इक्वेशन नंबर टू कहेंगे। देखो इक्वेशन नंबर टू का रिजल्ट इक्वेशन नंबर वन में यहां रखो, ठीक है। इसको इक्वेशन नंबर थ्री दे दो, ठीक है। इसका जो रिजल्ट है वो यहाँ यहाँ पे पुट करो, ठीक है। ये टर्म का रिजल्ट भी हमें मिल गया। अब क्या बचा है, अब हमें बस ये निकालना है। तो इसको निकालना है तो क्या करो, ये निकालने के लिए यहाँ फिर से टी से मल्टीप्लाई करो, यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में फिर से टी से मल्टीप्लाई करो, तो यहाँ पे टी स्क्वायर आ जाएगा। लेकिन लेफ्ट हैंड साइड में फिर से टी से मल्टीप्लाई करना मतलब फिर से प्रॉपर्टी नंबर टू अप्लाई करना। लेफ्ट हैंड साइड में टी से मल्टीप्लाई करो तो राइट हैंड साइड को डिफरेंशिएट करो विद रिस्पेक्ट टू एस। तो चलो इसके बाद का स्टेप जो है वो हम इधर लिखते हैं। तो देखो बिल्कुल उसी तरह का स्टेटमेंट है। देखो लिखे थे इसके पहले भी multiply L H S by T and take minus d by D S and R H S, बिल्कुल सेम स्टेटमेंट यहाँ पे हमने लिखा है। हमें इक्वेशन नंबर थ्री के लेफ्ट हैंड साइड में टी से मल्टीप्लाई करना है। तो देखो लेफ्ट हैंड साइड में यहाँ टी से मल्टीप्लाई करने के बाद ये क्या होगा, तो ये होगा लेफ्ट हैंड साइड में Laplace of t square into t square into e to the power three t, और राइट हैंड साइड में अब minus d by D S करना है राइट हैंड साइड का।
Minus one by s minus three whole square है, sorry one by only, minus नहीं है, one by s minus three whole square, इसका हमें डिफरेंशिएट करना है, ठीक है। ये देखो लेफ्ट हैंड साइड में टी से मल्टीप्लाई किए तो ऐसा हुआ और राइट हैंड साइड में minus d by d s किए तो ऐसा हुआ। अब इसको सॉल्व करो, सॉल्व करने के बाद जो रिजल्ट आएगा वो इसका आंसर हो जाएगा इक्वेशन नंबर वन में। तो चलो इसको डिफरेंशिएट करेंगे। अब इसको डिफरेंशिएट करना है, ये फ्रैक्शन फॉर्म में है, अगर आप इसको नॉर्मल फॉर्म में लिखते हैं तो भी चलेगा, तो आपको डिफरेंशिएट करने में आसानी होगी। चलो हम इसको लिख लेंगे। S माइनस थ्री यहाँ पे होल स्क्वायर था, वन बाय फ्रैक्शन फॉर्म में था, तो ये to the power minus two हो जाएगा। हमने अब फ्रैक्शन फॉर्म में नहीं रखे, ठीक है। और अब इसको डिफरेंशिएट करो, ये आसानी से डिफरेंशिएट होगा। तो ये माइनस पहले बाहर है, ये माइनस टू बाहर ले लो, और अब s minus three minus two minus one ऐसा हो जाएगा। ये देखिए, ठीक है। कौन सा फार्मूला अप्लाई किए हमने डिफरेंशिएशन का, आपको पता है differentiation of x to the power n क्या होता है। X to the power n का डिफरेंशिएशन होता है n x to the power n minus one, ठीक है ना। हमने उसी का यहाँ पे यूज किया है, लिख के दे। तो d by d x of x to the power n ये होता है n x to the power n minus one, हमने ये फार्मूला यहाँ पे यूज किया है। देखो ये bracket to the power n था ना, एन की वैल्यू माइनस टू है, ठीक है ना, तो ये n x to the power n minus one, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा प्रॉपरली सेट करो, तो ये माइनस माइनस हो जाएगा प्लस टू, ठीक है, two then s minus three bracket to the power minus three ऐसा। और आप अगर आप इसको फ्रैक्शन फॉर्म में लिखे तो two divided by s minus three whole cube ऐसा हो जाएगा। तो ये हमने क्या निकाले, ये हमने Laplace of t square into e to the power three t निकाल लिए, ठीक है। इसको इक्वेशन नंबर फोर दे दो। तो फाइनली हमें जो कुछ भी चाहिए था वो हमने सब कुछ फाइंड आउट कर लिया है। देखो हमें इक्वेशन नंबर वन में पुट करना है ना, इक्वेशन नंबर थोड़ा सा इसको सेट कर लेते हैं। देखो इक्वेशन नंबर वन में पुट करने के लिए डाटा पूरा निकाल लिए। इक्वेशन नंबर वन में, ये इक्वेशन नंबर वन में अब ये जो पहला जो टर्म है इसके जगह, पहले टर्म के जगह आ, ये इक्वेशन नंबर फोर का रिजल्ट पुट करो, ठीक है। सेकंड टर्म के जगह इक्वेशन नंबर थ्री का ये रिजल्ट पुट करो और थर्ड टर्म की जगह इक्वेशन नंबर टू का ये रिजल्ट पुट करो। तो चलो सबको उठा के इक्वेशन नंबर वन में अब हम पुट कर लेंगे। समझ में आ रहा है? तो हम यहां लिख लेंगे। तो ये हमने ऐसा स्टेटमेंट में लिख लिया है, put the values from equation two three four in equation number one. तो देखो इक्वेशन नंबर वन में वहां पुट करने के बाद क्या होता है, ठीक है। तो लेफ्ट हैंड साइड में कुछ नहीं करना है, लेफ्ट हैंड साइड में Laplace of t minus one whole square into e to the power three t, ये तो एज it is रहेगा, जो भी होगा राइट साइड में चेंजेस होंगे। तो राइट हैंड साइड में Laplace of t square e to the power three t, इसका रिजल्ट ये है, तो हम वो लिख लेंगे two by s minus three cube, ठीक है। ये देखो ये रिजल्ट यहां आ गया। उसके बाद माइनस टू लैप्लास ऑफ, ये देखो ये सेकंड टर्म है तो इसका रिजल्ट इक्वेशन नंबर थ्री में मिलेगा। तो ये माइनस टू को इससे मल्टीप्लाई कर लेंगे तो ये minus two by S minus three whole square, ठीक है। ये इक्वेशन नंबर थ्री का रिजल्ट यहाँ चला गया। और अब यहाँ पे इक्वेशन नंबर ये वो थर्ड थर्ड टर्म में ये इक्वेशन नंबर टू का रिजल्ट वहां रख दो, तो ये plus one by S minus three ऐसा, ठीक है। तो ये रिजल्ट यहाँ चला गया। तो देखो ये रिजल्ट सब इक्वेशन नंबर वन में आ गया, तो ये ऐसा हमें मिला है। बस अब इसको सॉल्व करो, अब इसको तब तक सॉल्व करो जब तक ये सॉल्व हो रहा है। तो देखना जो स्टेप वन में जो हमने सॉल्व किए थे, फर्स्ट मेथड से जो सॉल्व किए थे, वही रिजल्ट आ सकता है। तो अगर इसको सॉल्व करना है, थोड़ा सा हम इसको अब ऊपर उठा लेते हैं क्योंकि अब हमें इसको सॉल्व करना है। तो चलो देखते हैं रिजल्ट क्या अब निकालेंगे। तो यहाँ पे भी एलसीएम ले लो, जैसे हमने फर्स्ट टाइम किए थे, हमने एलसीएम निकाले थे ना S minus three whole cube, यहाँ पे भी हम एलसीएम निकाल लेते हैं। तो चलो S minus three whole cube as a LCM ले लो। तो क्या करना है, ये s minus three whole cube से ये फ्रैक्शन को भी मल्टीप्लाई करो, ये फ्रैक्शन को भी मल्टीप्लाई करो और ये फ्रैक्शन को भी मल्टीप्लाई करो। तो पहले फ्रैक्शन को मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा ओनली टू, सेकंड फ्रैक्शन को मल्टीप्लाई करेंगे minus two into S minus three, और थर्ड फ्रैक्शन को मल्टीप्लाई करेंगे, थर्ड फ्रैक्शन को मल्टीप्लाई करेंगे तो s माइनस थ्री का होल स्क्वायर, ठीक है, ओके, एलसीएम ले लिए। और अब देखो न्यूमरेटर में सॉल्व करो, डिनोमिनेटर में कुछ भी सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। टू माइनस ये हो जाएगा minus of two S plus of six, ठीक है, ये माइनस टू से मल्टीप्लाई कर रहे हैं और यहाँ पे होल स्क्वायर कर लो। तो होल स्क्वायर करने के बाद S square minus of six S plus of nine, और अब डिनोमिनेटर में एस माइनस थ्री क्यूब, और अब देखो न्यूमरेटर को सॉल्व करो तो ये एस स्क्वायर वाला टर्म पहले लिख लो, ठीक है, इसके बाद एस वाला टर्म लिखो तो माइनस टू एस, यहाँ पे सॉरी यहाँ पे हमने गलती से एक्स लिख दिए, एक्स नहीं वहां पे एस होना, सॉरी, तो ये एस, तो ये minus two S minus six S, तो ये हो जाएगा minus of eight S, then two plus six plus two ये हो जाएगा एट, एट प्लस नाइन तो ये हो जाएगा प्लस ऑफ सेवनटीन, और denominator as it is S minus three whole cube. तो ये हमने लैप्लास ऑफ, इसको और आगे सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, वो सफिशिएंट है, t minus one whole square into e to the power three t. तो ये हमने यहां तक सॉल्व किए हैं। और अब चेक कर लो ये सेकंड मेथड का ये आंसर और फर्स्ट मेथड का आंसर सेम है कि नहीं। देखो ये आंसर याद कर लो, S square minus eight S plus seventeen और S minus three whole cube. ये चलो हम चेक करते हैं, कहाँ चेक करें, इसके प्रीवियस पेज में। ये देखो फर्स्ट मेथड से हमने सॉल्व किए थे, ठीक है, ये देखो फर्स्ट मेथड में ये आंसर दिख रहा है आपको, ये देखो, ये देखो फर्स्ट में मेथड का ये आंसर है, है S square minus eight S plus seventeen by S minus three cube है, फर्स्ट मेथड में ये आंसर है और सेकंड मेथड में ये आंसर है। ये देखो इस सेकंड मेथड का आंसर दिख रहा है, दोनों आंसर को कंपेयर कर लो, है कि नहीं सेम टू सेम, ये सेकंड मेथड का और ये फर्स्ट मेथड का, ये देखो। तो इस तरह से फाइनली आज हमने आपको एक ही प्रॉब्लम को दो तरीके से सॉल्व करा के बताया है। प्रॉपर्टी वन से भी सॉल्व किए हैं, प्रॉपर्टी टू से भी सॉल्व किए हैं। उम्मीद करते हैं कि दोनों मेथड आपको समझ में आई होगी। और सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि ये प्रॉब्लम, इस टाइप के प्रॉब्लम की आपको प्रैक्टिस जरूर करना चाहिए। एग्जाम में अगर इस टाइप का प्रॉब्लम आता है और अगर वहां स्पेशली लिखा है कि solve this problem by property number one या solve this problem by property number two, अगर स्पेशली कोई प्रॉपर्टी का नाम लिखा है और उसी से अगर सॉल्व करने के लिए कहा है तो आपको फिर सॉल्व करते आना चाहिए, इसलिए इसकी प्रैक्टिस जरूरी है। तो ये था LAPLACE TRANSFORM का आज का लेक्चर नंबर 41। इसके पहले के लेक्चर्स में हमने इसके जितने प्रॉब्लम्स लिए थे वो भी आपको स्टडी कर लेना चाहिए और इसके आने वाले दिनों में हम इसके और भी नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स कवर करेंगे ताकि इसकी और अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.